हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जगविंदर है। इस वीडियो में हम जानते हैं कंप्यूटर नेटवर्क्स के बारे में। ये यूजफुल हो सकती है एन प्लस स्टूडेंट्स के लिए, प्लस बिल्कुल बेसिक्स जानना चाहते हैं नेटवर्क्स की, और ये उनके लिए जो CCNA पढ़ रहे हैं उनके लिए भी ये बहुत यूजफुल हो सकती है।
अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप लाइक बटन को प्रेस कीजिएगा, इसे लोगों के साथ शेयर कीजिएगा और यूट्यूब पे आपको ऐसे नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा।
तो कंप्यूटर नेटवर्क्स जानने के लिए सबसे पहले मुझे ये पता लगाना होगा कि network है क्या। network का मतलब है इंटरकनेक्शन। इंटरकनेक्शन मतलब जब चीज़ें जुड़ी होंगी तो उसको हम बोल देते हैं कि वो आपस में इंटरकनेक्टेड हैं। इसका दूसरे शब्दों में इसको बोलें कि वो नेटवर्क्ड हैं। वो कोई भी चीज़ जब आपस में जुड़ी होगी तो उसको हम network कहेंगे या इंटरकनेक्टेड कहेंगे। चाहे वो फिर लोगों का ग्रुप है, जब लोगों के ग्रुप आपस में कनेक्टेड होंगे तो उनको भी हम network कहते हैं। आजकल आपने देखा होगा कि कुछ बिजनेसेस जैसे कि मल्टी लेवल मार्केटिंग का बहुत ट्रेंड है, जिसमें कि बहुत सारे लोग आपस में एक दूसरे से जुड़ते चले जाते हैं, तो वहाँ पे वो लोग बोलते हैं कि मेरे इतने लोगों का network है। इसी तरीके से बहुत सारी कंपनीज अपने ऑफिसेज को कनेक्ट करती हैं तो हम उनको भी network बोल सकते हैं। हमारे कंप्यूटर फील्ड में, हमारे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वर्ल्ड में network का मतलब है ऐसे पॉइंट्स या ऐसे कंप्यूटर्स या ऐसी डिवाइसेस जो आपस में किसी ना किसी कम्युनिकेशन पाथ से कनेक्टेड हो। वो कम्युनिकेशन पाथ कैसा भी हो सकता है, वो वायर्ड भी हो सकता है, वायरलेस भी हो सकता है। जब भी डिवाइसेस आपस में जुड़ेंगी तो हम उनको बोलते हैं कि ये कंप्यूटर नेटवर्क्स हैं। आज के सिनेरियो में अगर हम बात करें, कोई भी ऐसा आदमी नहीं है जो network को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली यूज ना कर रहा हो। जब आप लोग, चाहे वो गांव में रहते हैं चाहे वो शहर में रहते हैं, कहीं पे भी जब वो बैंक्स को यूज कर रहे होते हैं तो वो इनडायरेक्टली नेटवर्क्स को ही यूज कर रहे होते हैं। जब आप एटीएम से पैसा विड्रॉ कर रहे होते हैं तब भी आप network को यूज कर रहे होते हैं। इसी तरीके से अगर आप रिजर्वेशन करवा रहे होते हैं उस समय भी आप इनडायरेक्टली नेटवर्क्स को यूज कर रहे होते हैं, क्योंकि network वो सभी जो ऑनलाइन सिस्टम है रिजर्वेशन के लिए वो कंप्यूटर नेटवर्क्स के ऊपर ही डिपेंडेंट है। इसी तरीके से चाहे आप कोई फॉर्म फिल कर रहे हैं या फिर आप स्कूल कॉलेज में बच्चों की फीस दे रहे हैं, तो कुछ भी आप कर रहे हैं तो आप किसी ना किसी तरीके से network से जुड़े हुए हैं। अगर हम सिंपल वर्ड्स में बोलें computer network क्या है, आजकल computer network को सिंपली network भी बोल दिया जाता है। आप देखिएगा जब भी लोग आपस में बात कर रहे होते हैं नेटवर्क्स के बारे में तो मोस्ट ऑफ the time वो कंप्यूटर नेटवर्क्स के बारे में ही बात कर रहे होते हैं। हमारा computer network hardware devices, hardware components और कंप्यूटर्स का ऐसा कलेक्शन है जो किसी न किसी चैनल से वायर्ड या वायरलेस से आपस में कनेक्टेड हों।
और उनका पर्पस एक दूसरे के साथ अपने रिसोर्सेज और अपनी इंफॉर्मेशन को शेयर करना होना चाहिए। अगर वो इन चीज़ों को कर रहे हैं, वो आपस में कनेक्टेड हैं और एक दूसरे के रिसोर्सेज और इंफॉर्मेशन को शेयर और यूज़ कर रहे हैं, तो हम कहेंगे कि वो कंप्यूटर्स network में हैं। सबसे सिंपल network का एग्जांपल है, जैसे ही दो डिवाइसेस आपस में जुड़ेंगी तो हम उनको बोल देंगे network. अगर हमारे पास दो कंप्यूटर्स भी हैं या दो लैपटॉप्स भी हैं और वो आपस में कनेक्टेड हैं किसी भी तरीके से, चाहे वायर्ड या वायरलेस, तो इनके जुड़ने का एक पर्पस भी होना चाहिए और वो पर्पस क्या है कि एक दूसरे के डेटा को यूज करना, एक दूसरे के रिसोर्सेज को यूज करना। जैसे कि एक कंप्यूटर के साथ अगर प्रिंटर लगा है तो दूसरा उसको यूज कर पाए। तो हम ये कह सकते हैं कि ये एक सिंपल स्मॉल computer network हमारा बन गया है।
आप मुझे एक क्वेश्चन का आंसर दीजिए। आप मुझे बताइए कि जब दो डिवाइसेस, चाहे वो मोबाइल फोन्स हों या कंप्यूटर्स हों या लैपटॉप्स हों, जब आपस में कनेक्ट होंगे और एक दूसरे के साथ डेटा को शेयर करेंगे तो उसे हम क्या कहेंगे? इस क्वेश्चन का आंसर आप नीचे कमेंट्स में जरूर टाइप कीजिएगा।
तो इस वीडियो में हमने जाना सिंपल कंप्यूटर नेटवर्क्स के बारे में कि कंप्यूटर नेटवर्क या सिंपली नेटवर्क्स होते क्या हैं। अगले वीडियो में हम टाइप्स ऑफ network के बारे में जानेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.